दुनिया के कई देशों में कोरोना संक्रमण फिर से फैलने लगा है। समय के साथ इस वायरस के नए नए वेरिएंट सामने आ रहे हैं और म्यूटेशन के कारण ये वायरस अपने लक्षण भी बदल रहा है। कोरोना वायरस के ओमिक्रॉन वेरिएंट BF7 सब वेरिएंट के मामले भारत में भी सामने देखने को मिले, जिसके बाद भारत देश की भी चिंता अब बढ़ गई है। ऐसे में उच्च स्तरीय बैठक कर कोरोना से रोकथाम के लिए तैयारियों में जो है सभी टीम लग गई है। बूस्टर डोज लगवाने के लिए सरकार लोगों को जागरूक कर रही है।
कोरोना के नए वेरिएंट ने एक बार फिर से भारत देश में चिंता बढ़ा दी। जिस तरह लगातार चीन में लगातार कोविड के नए वेरिएंट BF7 ने चिंता बढ़ा रखी है, तो वहीं भारत में किस तरीके से उसको लेकर तैयारियां हैं, साथ ही जो वैक्सीनेशन है उन पर कितना जोर दे रही है उत्तर प्रदेश सरकार, ये जानने के लिए हम लखनऊ के श्यामा प्रसाद सिविल हॉस्पिटल में मौजूद है, जहां पर वैक्सीनेशन सेंटर के बाहर हम मौजूद हैं। तो लोगों में कहीं ना कहीं जागरूकता देखने को मिल रही है कि कोविड की जो बूस्टर डोज है उसे लगवाने के लिए लोग भारी संख्या में यहाँ पर पहुँच रहे हैं। लेकिन लगातार जिस तरीके से चीन में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं, उसको देखते हुए उत्तर प्रदेश सरकार हाई मोड पर है। लगातार स्वास्थ्य विभाग को बेहतर करने के लिए और बैठकें कर रही है। साथ ही मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ साफ दिशा निर्देश दे रहे हैं कि कोविड प्रोटोकॉल के का जो है पालन करवाया जाए। साथ ही सख्ती से जो लगातार कोरोना के मामले बढ़ रहे हैं उसको देखते हुए जो स्वास्थ्य विभाग है उसको पूरी तरीके से अलर्ट मोड पर रखा जाए, ताकि अगर परिस्थितियां गंभीर होती हैं तो उनसे निपटा जा सके।